हेलो फ्रेंड्स, किसी भी व्यक्ति की Benami property या फिर ब्लैक मनी के बारे में इंफॉर्मेशन देने के लिए इनकम टैक्स की वेबसाइट पे नई टैब को इनेबल कर दिया गया है, जिसके बारे में कि हम इस न्यूज़ में डिस्कशन करेंगे। फ्रेंड्स, यदि आपके पास पैन नंबर है और वो income tax India e filing dot G O V dot in की वेबसाइट पे रजिस्टर्ड है तो उस केस में आपको लॉगिन करना है और उसके बाद ई फाइल की टैब में जाना है। यहाँ पे सबसे नीचे टैब दी गई है सबमिट Tax Evasion पटिशन और Benami property होल्डिंग। फ्रेंड्स, यहाँ पे दो ऑप्शन दी गई है। Do you want to file a simple complaint regarding tax evasion, foreign undisclosed income and asset, Benami property without claim for reward. यानी कि यदि आप बिना रिवॉर्ड लिए हुए ये कंप्लेंट फाइल करना चाहते हैं तो पहली ऑप्शन सेलेक्ट कर सकते हैं। यदि आप जो इन्फॉर्मेशन दे रहे हैं उसमें से रिवॉर्ड भी क्लेम करना चाहते हैं, इन्फॉर्मर बनना चाहते हैं Income Tax Department का, तो आप ये सेकंड ऑप्शन चूज़ कर सकते हैं और उसके बाद आपको सबमिट बटन दबा के पर्टिकुलर फिल करके ये डिटेल देनी है Income Tax Department को। फ्रेंड्स, यदि किसी व्यक्ति के पास पैन नंबर नहीं है और वो ब्लैक मनी या Benami property की इन्फॉर्मेशन देना चाहता है तो उस केस में उसे income tax India e filing dot G O V dot in website पे जाना है। यहाँ पे लेफ्ट हैंड साइड में देखिए नई टैब दे दी गई है, सबमिट Tax Evasion पटिशन और Benami property होल्डिंग, इसे क्लिक करना है। फ्रेंड्स, उसके बाद आपके सामने दो ऑप्शन ओपन हो जाएंगे कि आप बिना रिवॉर्ड के क्लेम के कंप्लेंट फाइल करना चाहते हैं या इन्फॉर्मर बनना चाहते हैं। अकॉर्डिंगली आप सेलेक्ट करेंगे और कंटिन्यू बटन पे प्रेस करेंगे। फ्रेंड्स, उसके बाद आपके पास तीन ऑप्शन आ जाएंगी। यदि आपके पास पैन नंबर है तो आपको पैन रजिस्टर करना है income tax India e filing पे और लॉगिन करने के बाद ये पिटीशन आपको वहाँ पे ऑनलाइन सबमिट करनी है। यदि आपके पास पैन नंबर नहीं है लेकिन आधार नंबर है तो उसके बाद आपको ऑटोमेटिकली पैन नंबर अलॉट कर दिया जाएगा। पैन नंबर अलॉट होने के बाद आपको लॉगिन करना है income tax India e filing पे और ये ऑनलाइन Tax Evasion पटिशन या Benami property होल्डिंग के बारे में आप कंप्लेंट कर सकते हैं। यदि आपके पास ना तो पैन नंबर है और ना ही आधार नंबर है, फिर भी आप कंप्लेंट फाइल करना चाहते हैं तो आपको ये लास्ट ऑप्शन टिक करनी है और कंटिन्यू बटन पे प्रेस करना है। फ्रेंड्स, उसके बाद आपके सामने फॉर्म ओपन हो जाएगा। यहाँ पे आप फॉर्म नंबर वन फाइल कर सकते हैं Tax Evasion की कंप्लेंट देने के लिए। अनडिस्क्लोज फॉरेन एसेट के बारे में फॉर्म नंबर टू फाइल कर सकते हैं। Benami property की ट्रांजैक्शन के रिगार्डिंग बताने के लिए फॉर्म नंबर थ्री फाइल कर सकते हैं। आप यहाँ पे नेम एड्रेस एंटर करेंगे और उसके बाद Email आईडी और मोबाइल नंबर एंटर करने के बाद कंटिन्यू बटन पर प्रेस करेंगे। फ्रेंड्स, उसके बाद वन टाइम पासवर्ड आपके मोबाइल नंबर और Email आईडी पे भेजा जाएगा, जिसके वैलिडेशन हो जाने के बाद आप ये फॉर्म ऑनलाइन फाइल कर सकते हैं।
उम्मीद करते हैं फ्रेंड्स आपके लिए यह न्यूज़ यूज़फुल रही होगी। कृपया लाइक कीजिए और अधिक से अधिक शेयर कीजिए ताकि सभी लोगों तक ये जानकारी पहुंच पाए और वो Benami property या फिर Tax Evasion के बारे में ऑनलाइन कंप्लेंट फाइल कर सकें। आप हमें Telegram app CA satbir singh Taxheal पे ज्वाइन कर सकते हैं ताकि आप जीएसटी और इनकम टैक्स के रेगुलर अपडेट अपने मोबाइल पर ही प्राप्त कर सकें।